इस लेक्चर में Wildlife Act है जो 1972 का, Environment Ministry ने कुछ चेंजेस प्रपोज्ड किए हैं कि इसमें कुछ अमेंडमेंट होंगे। उस नए अमेंडमेंट के बारे में हम डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में। दिसंबर 2021 में यूनियन Environment Ministry है उसने अनाउंस किया था, घोषणा की थी कि Wildlife Act में कुछ संशोधन किया जाएगा, अमेंडमेंट किया जाएगा। देखो, इससे पहले इसको कई बार इसको अमेंड किया जा चुका है। इस एक्ट को 1972 में बना था, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये एक्ट है, प्रीलिम्स और मेंस में लगभग हर बार ही पूछा जाता है ये Wildlife Act 1972 का। इसे देखो 1982 में अमेंड किया गया था, संशोधन किया गया था, फिर 1986 में, फिर 91 में, 93 में, 2002 में, 2006 में, 2013 में, लगभग इसको अब तक सात बार इसको अमेंड किया जा चुका है। अब ये आठवीं बार होगा, आठवीं बार अमेंड किया जाएगा जब से ये बना है। कौन कौन से चेंजेस किए जाएँगे इसमें, कौन कौन से चेंजेस बदलाव प्रपोज किए गए हैं। इसमें जो लेजिस्लेशन का एरिया है इस एक्ट के जरिए उसका दायरा बढ़ाया जाएगा। जो वाइल्ड लाइफ स्पीसीज में फिल्म मेकिंग करने के लिए परमिशन दी जाती है उसको इसमें और इंक्लूड किया गया है कि देखो जो जंगलों में बहुत सारी मूवी को किया जाता है ना, रिकॉर्ड किया जाता है, तो उसकी परमिशन के लिए और ज़्यादा इसका दायरा बढ़ा है, ताकि जो इन्वेसिव स्पीसीज हैं उनके लिए भी इसमें बढ़ाया गया है। इन्वेसिव स्पीसीज होते हैं, मान लो ये एरिया है एक, ये एक एरिया है, इस एरिया से अगर मान लो ये कंट्री है ए, ये बी कंट्री है, इस कंट्री से मान लो एक स्पीसीज आया, कोई भी प्लांट, ट्री या एनिमल, ये यहाँ के एरिया के लिए इन्वेसिव हो जाएगा अगर ये यहाँ के जो फोना और फ्लोरा है उसको नुकसान पहुंचाएगा। मान लो यहाँ पे एक नया पेड़ लेके आए बी एरिया से, ये पेड़ आया यहाँ पे, यहाँ पे लगा दिया, लेकिन इस पेड़ ने यहाँ पे बहुत सारे और पेड़ों का नुकसान कर दिया, जितने न्यूट्रिएंट्स थे सारे अपने अंदर ले लिए भूमि से, ज़मीन से सारे, और बाकी का जो यहाँ पे डाइवर्सिटी थी, पेड़ पौधे थे, वो यहाँ पे मर गए, वो ख़त्म हो गए इसकी वजह से। ऐसे स्पीसीज को बोलते हैं इन्वेसिव स्पीसीज। तो इनके कंट्रोल करने के लिए जो इनका स्प्रेड हो रहा है, फैलते जा रहे हैं, इनका कंट्रोल करने के लिए भी नए प्रपोज किए हैं इसमें चेंजेस। पॉजिटिव्स क्या है इस चेंजेस के, क्या क्या इसमें अच्छी बातें की गई हैं। एक तो ये है कि वाइल्ड लाइफ क्राइम के लिए जो पेनल्टी लगाई जाती थी, जो भी मान लो जंगली जानवरों के साथ कोई अपराध करता है, मार देता है, हंटिंग कर लेता है, शिकार कर लेता है, तो उसके लिए जो पेनल्टी थी, पनिशमेंट थी, फाइन था, वो था ट्वेंटी फाइव थाउजेंड जिनके लिए, उसको बढ़ा के एक लाख रुपए कर दिया है कि अब एक लाख रुपए का फाइन लगेगा। और नई प्रोविजन ये की जाएंगी कि जो रेगुलेटिंग स्पीसीज है उनके लिए सेपरेट एक नया चैप्टर होगा, जो इंटरनेशनल ट्रेड होती है ना, जिनके लिए मान लो जिनका व्यापार होता है जंगली जानवरों का या किसी पेड़ पौधे का, तो वो जो साइट्स की ट्रीटी है ना, साइट्स क्या एक ऑर्गेनाइजेशन है जो 1975 में बनाई गई थी। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो वर्ल्ड वाइड जो फ्लोरा और फोना को कंजर्व करने के लिए काम करती है। फ्लोरा का मतलब है प्लांट और ट्री और फोना का मतलब है बर्ड्स, एनिमल्स वगैरह इसमें आते हैं, पशु पक्षी, तो इनको बचाने के लिए काम करती है वर्ल्ड वाइड। साइट्स का मतलब है convention on international trade on endangered species of flora and fauna. तो ये ट्रीटी एक संधि है, इंटरनेशनल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन बोल सकते हो। इसके अकॉर्डिंग जो इंटरनेशनल ट्रेड को बचाने के लिए जो रूल्स रेगुलेशन है उसके अकॉर्डिंग एक नया चैप्टर जोड़ा जाएगा इसमें स्पीसीज को रेगुलेट करने के लिए। इसमें जो हैंडलिंग की जाती है, प्रोसेसिंग की जाती है, ट्रेडिंग की जाती है या ब्रीडिंग की जाती है स्पीसीज की, वो बिना साइट्स की अथॉरिटीज़ की परमिशन के नहीं की जाएगी, प्रोहिबिट की जाएगी, ये मना की जाएगी। यानी कि अगर इनमें ट्रेडिंग करनी है, ऐसे जो मान लो जंगली जानवर हैं या पेड़ पौधे हैं उनमें व्यापार करना हो उसके रिगार्डिंग, तो साइट्स की अथॉरिटी से परमिशन लेना ये अनिवार्य होगा। इसकी परमिशन के बिना इसमें ट्रेड नहीं की जाएगी इन स्पीसीज में। और इसमें क्या है, जो इन्वेसिव एलियन स्पीसीज हैं जो ये रिस्क पोज करते हैं, मान लो कहीं से दूसरी कंट्री से हमारे इंडिया में कोई इन्वेसिव स्पीसीज आया, कोई पेड़ पौधा, तो उनसे क्या क्या खतरा है वो इनमें रिकग्नाइज किया जाएगा, यानी कि पहचाना जाएगा, उसका पता लगाया जाएगा और इसमें मेंशन किया जाएगा। लेकिन इस बिल में कुछ प्रॉब्लम है, कंसर्न है, परेशानियां हैं, कुछ मिसिंग भी है। वो क्या है? पहली बात तो ये कि ये रीजनल इन्वेसिव स्पीसीज हैं उनको इंक्लूड नहीं करता। देखो, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में आए, दूसरी कंट्री से मतलब हमारी कंट्री में कोई इन्वेसिव स्पीसीज आए तो उनको तो ये रिकॉग्नाइज करता है, लेकिन जो हमारी कंट्री में ही बहुत सारे ऐसे इन्वेसिव स्पीसीज हैं कि मान लो इस वाले पार्ट पे, मान लो एमपी में, मध्य प्रदेश में कोई स्पीसीज है प्लांट या ट्रीज का, और वो मान लो कर्नाटक में या तमिलनाडु में इंट्रोड्यूस कर दिया, तो यहाँ की बायोडाइवर्सिटी को, जैव विविधता को ये नुकसान पहुँचा सकता है, इकोसिस्टम को नुकसान पहुँचा सकता है, वहाँ के पेड़ पौधे यानी कि मर सकते हैं, उनको नुकसान हो सकता है। तो ऐसे जो डोमेस्टिक इन्वेसिव स्पीसीज हैं रीजनल, उनको ये रिकॉग्नाइज नहीं करता, उनको इंक्लूड नहीं करता ये बिल में जो चेंजेस किए गए हैं। नई बात यह है, इसमें कोई सेपरेट शेड्यूल भी नहीं जोड़ा गया है ऐसे स्पीसीज के लिए जो वर्मिन है। वर्मिन ऐसे स्पीसीज होते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट इनको नोटिफाई करती है ऐसे जंगली जानवर को जो मान लो वहाँ के लिए नुकसान हो जाते हैं। मान लो कोई ऐसा पशु है जो वहाँ के लोगों को मार रहा है, बहुत ज़्यादा हत्या कर दिए कर दी है, तो उसको वर्मिन डिक्लेयर कर देते हैं। जब किसी पशु पक्षी को यानी कि वर्मिन डिक्लेयर कर दिया तो फिर उसको बिना परमिशन के, जो वाइल्ड लाइफ होता है ना स्टेट में वाइल्ड लाइफ गार्डन होता है एक फॉरेस्ट एरिया में भाई साहब, स्टेट में, स्टेट का एक वाइल्ड लाइफ गार्डन होता है, उससे एक ऑफिसर होता है, उससे परमिशन लेनी होती है जब भी किसी को शिकार करना होता है। लेकिन अगर वर्मिन डिक्लेयर कर दिया तो उसको हंट किया जा सकता है बिना परमिशन के। तो इसके लिए नया शेड्यूल नहीं जोड़ा गया, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ही पावर है, वो नोटिफाई कर सकती है डायरेक्टली किसी भी स्पीसीज को शिकार करने के लिए, हंट करने के लिए। तो जी ये करंटली जो स्पीसीज की ये पोजीशन है वो शेड्यूल टू में आती है, शेड्यूल टू में, यानी कि गवर्नमेंट चाहे तो किसी पशु पक्षी को वर्मिन डिक्लेयर कर सकती है, ये शेड्यूल टू के स्पीसीज को कर सकती है। नेक्स्ट है कि इस बिल में क्या है, कुछ चेंजेस शेड्यूल में प्रपोज किए गए हैं कि पहले इसमें छह शेड्यूल हुआ करते थे, one two three four five six, लेकिन अब वो चार शेड्यूल होंगे, चार घटा दिया जाएगा इनको चार में। जो state board for wild life हुआ करता था उसको रिप्लेस कर दिया जाएगा। अब state board of wild life का जो काम होता था एक स्टैंडिंग कमेटी करेगी, और ये स्टैंडिंग कमेटी का अध्यक्ष कौन होगा, हेड, उस स्टेट के, हर एक स्टेट के, हर एक स्टेट में स्टैंडिंग कमेटी बनेगी और उसके स्टेट फॉरेस्ट जो मिनिस्टर हैं वो इसके हेड होंगे, यानी कि चेयरमैन होंगे, और दस मेंबर और होंगे जो ये मिनिस्टर नॉमिनेट करेंगे दस मेंबर को। जो state board of wild life है ये मैनेज करेगी सारा जो स्टेट लेवल पे कंजर्वेशन प्रोटेक्शन का काम है वाइल्ड लाइफ का। पहले इसमें देखो स्टेट चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे, बीस और मेंबर हुआ करते थे, और इसमें एनजीओ वगैरह, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, कुछ कंजर्वेशनिस्ट हैं या रिप्रेजेंटेटिव हैं स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से, ट्राइबल वेलफेयर से, वो हुआ करते थे। अब इसमें देखो जो प्रपोज किए गए चेंज, एलिफेंट को पहले ना कॉमर्शियल सेल और परचेज के लिए ये अलाउ नहीं था, प्रोहिबिट था, एलिफेंट की ट्रेड नहीं की जा सकती कॉमर्शियल सेल के लिए, लेकिन अब ये प्रोहिबिट नहीं होगा, अब ये अलाउ होगा। इसकी वजह से क्या होगा, जो एलिफेंट की पॉपुलेशन है उस पर इंपैक्ट पड़ेगा, प्रभावित होगी उसकी, क्योंकि इसमें ट्रेड अलाउ की जाएगी कॉमर्शियल सेल के लिए और परचेज के लिए। अब जो 1972 में जो पार्लियामेंट ने वाइल्ड लाइफ जो एक्ट अमेंड किया था, यानी कि सॉरी इनेक्ट किया था, बनाया था, इनेक्ट करने का मतलब एक्ट बनाना, तो उसमें क्या प्रोविजन थी। देखो ये वाइल्ड लाइफ जो एक्ट है इसमें एक state wild life advisory board था, इसमें जो वाइल्ड लाइफ एनिमल हैं या बर्ड्स हैं उनकी हंटिंग के लिए रेगुलेशन थी, कि शिकार के लिए उनकी रूल्स रेगुलेशन। इसमें इसके थ्रू जो 1972 का एक्ट है इसके थ्रू ही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाई जाती है, नेशनल पार्क बनाए जाते हैं हमारे इंडिया में। जो वाइल्ड लाइफ एनिमल की या एनिमल प्रोडक्ट या कोई भी ऐसा बर्ड है, स्पीसीज है जिनकी ट्रेड होती है, इस एक्ट के थ्रू ही रेगुलेट की जाती है हमारे इंडिया में। जुडिशरी भी इस एक्ट के जरिए कोई मान लो इस एक्ट को वायलेट करता है तो जब जज कोई केस सुनाता है तो उसके एक्ट को ध्यान में रखते हुए पेनल्टी देता है, कोई फाइन लगाता है। शेड्यूल वन में देखो ऐसे स्पीसीज डाले गए थे जिनको ना तो हंट किया जा सकता है ना ही उनका कोई नुकसान पहुंचाया जा सकता है। ऐसे स्पीसीज इस शेड्यूल वन में अभी तक हैं, लेकिन जब इसमें चेंजेस कर दिए जाएंगे तो schedule one two three four five six हैं जो उनको फोर में तब्दील कर दिया जाएगा, रिप्लेस कर दिया जाएगा। जो हंटिंग स्पीसीज थे जिनका शिकार किया जा सकता है, जैसे मान लो उनको स्पेशल प्रोटेक्शन दी जाती है, जैसे मान लो बहुत सारे स्पीसीज ऐसे हैं वहाँ लोकल एरियाज में जो लोग रहते हैं फॉरेस्ट एरियाज में, वो उनका शिकार कर लेते हैं, तो उनको प्रोटेक्शन दी गई थी शेड्यूल टू थ्री और फोर में, यानी कि उनका शिकार करने से पहले लाइसेंस लेना पड़ेगा तभी शिकार किया जा सकता है। लेकिन शेड्यूल फाइव था जो, इसमें ऐसे स्पीसीज थे जिनको वर्मिन डिक्लेयर किया गया था, वर्मिन डिक्लेयर, और वर्मिन डिक्लेयर किया गया था उनको यानी कि परमिशन लेने की जरूरत नहीं है शिकार करने के लिए। अगर वो नुकसान पहुंचा रहे हैं, वहां लोगों को मार रहे हैं, तो बिना परमिशन के उनको शिकार किया जा सकता है, समझ रहे हो। उनको हंट किया जा सकता है, शिकार किया जा सकता है। लेकिन अब ये जो नए प्रपोज किए गए चेंजेस सेंट्रल गवर्नमेंट डायरेक्ट करेगी कि कौन सा वर्मिन है कौन सा नहीं है, फिर उसको शिकार किया जा सकता है वरना नहीं। वाइल्ड लाइफ जो वार्डन थे और स्टाफ मेंबर, इसके वाइल्ड लाइफ वार्डन की पोस्ट है भाई साहब ये, तो ये इस एक्ट को एडमिनिस्टर करता था अब तक। जो ये अमेंडमेंट किया था इसमें 1982 में पहली बार 1972 में जब ये एक्ट बनाया था, 10 साल के बाद एक सुधार लेके आया इसमें संशोधन। इसके बाद एनिमल पॉपुलेशन का साइंटिफिक मैनेजमेंट के लिए ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है, इसकी परमिशन दे दी गई। यानी कि अगर मान लो कोई रिसर्च करना चाहता है या किसी एनिमल पे मान लो ब्रीडिंग करने चाहते हैं साइंटिफिक मैनेजमेंट से, उसके नई प्रजाति बनाना चाहते हैं या उसकी पॉपुलेशन को इंक्रीज करना चाहते हैं, तो इस तरह के लिए एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे एनिमल्स को ले जाना अलाउ कर दिया, परमिशन दे दी अमेंडमेंट करके। जो कॉन्स्टिट्यूशन है हमारा संविधान, उसमें कौन कौन सी प्रोविजन है ये वाइल्ड लाइफ जो है इनको बचाने के लिए। देखो एक तो इस एक्ट की बात करें, इस एक्ट में ही national and state board for wild life, यानी कि नेशनल लेवल पे भी एक वाइल्ड लाइफ बोर्ड है और स्टेट लेवल पे हर एक स्टेट का एक state board of wild life है इस एक्ट के थ्रू। एक सेंट्रल जू अथॉरिटी है, एक नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी बनाई गई इस एक्ट के जरिए। हमारे संविधान में अगर प्रोविजन देखें तो फोर्टी सेकेंड जो अमेंडमेंट एक्ट है 1972 में ये अमेंडमेंट किया गया था, संशोधन। इसके थ्रू पहले स्टेट लेवल में आता था, यानी कि स्टेट सब्जेक्ट था। हमारे संविधान में जो सेवन्थ शेड्यूल है उसमें तीन लिस्ट हैं, स्टेट लिस्ट, सेंट्रल लिस्ट और आपकी कंकरेंट लिस्ट। स्टेट लिस्ट में है यानी कि उसमें सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट ही लॉ बना सकती है और सेंट्रल गवर्नमेंट में जो सब्जेक्ट है उन विषय पे सेंट्रल गवर्नमेंट ही लॉ बना सकती है, जो कंकरेंट पे उन पे दोनों बना सकते हैं, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट का ही लॉ प्रिवेल करेगा, वही माना जाएगा। इसमें देखो पहले ये स्टेट सब्जेक्ट में था forest and protection of wild life animal and birds, लेकिन इसको बाद में 1976 में फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू स्टेट लिस्ट से निकाल के कंकरेंट लिस्ट में डाल दिया, यानी कि अब इस पे स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों लॉ बना सकती हैं, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट का लॉ बना हुआ है तो वही माना जाएगा, वही प्रिवेल करेगा। एक आर्टिकल 51 ए क्लाउज जी, इसमें फंडामेंटल ड्यूटी है हमारी। क्या है? हर एक सिटीजन की फंडामेंटल ड्यूटी है, मौलिक कर्तव्य है to protect and improve the natural environment including forest and wild life, यानी कि जितने भी फॉरेस्ट जंगली जानवर हैं सबको प्रोटेक्ट करना, नेचुरल एनवायरनमेंट को, प्राकृतिक पर्यावरण को बचाना सबकी एक ड्यूटी है, कर्तव्य है हमारे इंडिया में। आर्टिकल 48 ए में ये जोड़ा गया directive principle of state policy है जो डीपीएसपी, उसमें भी ये है कि स्टेट क्या है, ये प्रयत्न करेगा, एंडेवर करेगा, ये लॉ बनाएगा, कानून बनाएगा ताकि जो इन्वायरमेंट है उसको प्रोटेक्ट किया जा सके, इंप्रूव किया जा सके और फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ है हमारी कंट्री में उनको सेफ गार्ड किया जा सके। तो यही था इसमें।